Application Control. तो हमारे पास है एक user, जो connected है, किस के साथ user हो गया, जो आपका connected है, चेक पॉइंट फायरवोल के साथ और यह हमारा इंटरनेट हो गया. अब क्या करना है? हमने अपने फायरवोल पे रूल बनाया कि इंटरनेट एकसेस हो सकता है, तो वो आपका हो जाएगा. तो अब जो user है हमारा, वो session बनाएगा, server के साथ तो धारन के लिए मैं यहां पे दो server ले सकता हूं. ले लेंगे एक हो गया आपका कौन सा? Google एक हो गया आपका Facebook. तो अब इस प्रकार से यहां पे रहेगा. तो पहले एक काम करते हैं, divide कर देते हैं इसको equal portion में, तो यह हमारा हो गया. Done. तो जो client है वो server के साथ different, different क्या बनाएगा? Sessions बनाएगा. तो जैसे कि एक session बनेगा आपका, उस session के अंदर आपका यहां पे दूसरा session बनेगा. ठीक है, तो यह हमारा दूसरा session हो क्या, फिर उसके अंदर हमारा क्या बनेगा? तीसरा session बनेगा. तो इस प्रकार से जब एक client एक server के साथ communicate करता है, हमारे different, different क्या बनते हैं? Sessions बनते हैं. तो इस प्रकार समझने के लिए हम कुछ colors की क्या ले लेते हैं? मदद ले लेते हैं, फोड़ा सा धीरेज रखना है. क्योंकि अब समझाने के लिए थोड़ा सा तो photo अच्छा बनाना ही पड़ेगा. तो यह हमारा हो गया. और मेरे हिसाब से काफी हैं. तो जो हमारा client है, तो सबसे पहला session बनाएगा Google के साथ यदि हम बात करें. पहला session बनेगा Google के साथ. या फिर हो सकता है यह हमारा क्या है? Gmail, तो उसके अंदर जो एक मिनट Gmail है या Google है, तो सबसे पहला session बनेगा SSL के साथ. SSL के अंदर वो दूसरा session बनाएगा किस के साथ? Gmail के साथ. Gmail के अंदर वो session बनाएगा किस के साथ? Google Docs के साथ. तो यह हमारा हो गया Google Docs के अंदर वो session बनाएगा. किस का upload वाला? फिर upload का बन सकता है या फिर Google Docs के अंदर आपका download का बन सकता है. या उसी के अंदर जो हमारा कौन सा है? Google Docs है, उसके अंदर तीसरा session आपका बनेगा. editing का या फिर sharing का बनेगा. ठीक है? वैसा ही जब हमारा client Facebook के साथ बनाएगा, तो पहला जो session बनेगा वो हमारा बनेगा. SSL का. SSL के अंदर वो बनाएगा किस के साथ? Facebook के साथ. Facebook के अंदर आपका हो सकता है कि Facebook के अंदर ही आपका बने यहां पे के Facebook chat है, या Facebook post है, या Facebook के अंदर games है, या Facebook के अंदर आपका events है. तो कहने का मतलब यह है, कि जो हमारा user है, जब एक server के साथ communicate करेगा, तो वो session अत्वक connection तो एक ही बनाएगा. तो server के साथ हमारा connection बना, लेकिन उसके अंदर different different sessions हो सकते है, SSL का, Gmail का, उसके अंदर आपका, जो है Gmail के अंदर क्या हो सकता है, यहां पे Google Docs हो सकता है, उसके अंदर upload, download, editing, मैंने कुछ ही नाम लिखे हैं, वैसा ही यहां पे आपका different different क्या बनेंगे, हमारे sessions बनेंगे. तो checkpoint के पास समता है, कि वो यह जो sessions बन रहे हैं, यह हमारे क्या हो गए, applications हो गए, तो application control की मदद से, किसकी मदद से, application control की मदद से, हम क्या कर सकते हैं, identify कर सकते हैं, monitor कर सकते हैं, और control कर सकते हैं applications को, यह apps यह application जो भी हो. तो आप checkpoint के अंदर यह policy बना सकते हो, for example, कि जैसे कि SSL चले, लेकिन क्या ना चले, Facebook ना चले, SSL चले, Gmail ना चले, तो वो Gmail को ही रोक देगा, या Facebook को रोक देगा, या फिर आप यह बता सकते हो, कि upload ना हो, download ना हो, और Facebook के अंदर क्या ना चले, chat ना चले, तो जिनको मैंने cross किया है, इनको आप क्या कर सकते हो, deny कर सकते हो, तो क्या निकला यहां पे, कि जो checkpoint का application control है, उसके अंदर, जब भी कोई client किसी server से communicate करेगा, तो हो सकता है उस communication के दौरान, different different sessions का इस्तमाल हो, ठीक है, तो checkpoint पे हम बनने वाले उस specific session को control कर सकते हैं, जैसे कि SSL चले, Gmail चले, Doc चले, लेकिन upload और download ना चले, Sharing चले, दूसरा session Facebook में, SSL चले, Facebook चले, Chat ना चले, Post चले, Game चले, और events वगेरा का data चले, लेकिन chat ना चले, आपके पास और भी option होंगे, कि आप उन्हें control कर सकते हो, तो यह हमारा कहलाएगा, checkpoint के अंदर application control, इसी को follow-alto में app id के नाम से जाना जाते हैं, आपके जाना जाना छॉश